Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel LearningWithPace. आज हम लोग English literature में एक pact को पढ़ेंगे जिस pact का नाम है द Treaty of Dover. लेकिन टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं इन्फॉर्म कर दूं कि आप मेरे साथ Telegram group पर जुड़ सकते हैं। You can follow me on Instagram account as well. दोनों के यूज़र नेम भी यहाँ लिखे हुए हैं एंड जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें इन दोनों का लिंक है। चलिए टॉपिक स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है Treaty of Dover, जो कि एक pact था जिसे साइन किया गया England के एंड France के राजा के बीच में। 1670 में इसे साइन किया गया। इसे सीक्रेट Treaty Of Dover भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि इसे हमेशा के लिए सीक्रेट रखा गया था, इसे कभी पब्लिक नहीं किया गया, इसी वजह से इसे सीक्रेट Treaty Of Dover कहा जाता है। और ये England and France दोनों राजाओं के बीच में इसे साइन किया गया। डोवर एक प्लेस है जहां पर इसे साइन किया गया था, इसीलिए इसे Treaty Of Dover भी कहा जाता है। England के राजा Charles 2 एंड France के राजा लुइस 14 के बीच में इस ट्रीटी को साइन किया गया। रीज़न क्या था इस ट्रीटी को साइन करने का? रीज़न ये था कि जो लुइस 14 थे ये डच पर विक्ट्री हासिल करना चाहते थे, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा था। बार बार ये विक्ट्री हासिल नहीं कर पा रहे थे। एक बार ऐसा हुआ कि 1667 में लुइस 14 ने डच पर अटैक किया, बट ये अटैक हॉल्ट कर दिया गया by triple alliance. Triple alliance किसके बीच में था? होलैंड, स्वीडन एंड England के बीच में ट्रिपल अलायंस था। दैट मीन्स कि ये तीनों आपस में एक दूसरे की हेल्प करेंगे जब भी इनके अगेंस्ट कोई होगा। तो लुइस 14 को डच पर अपनी विक्ट्री हासिल करनी थी, लेकिन ट्रिपल अलायंस की वजह से ये लोग डच रिपब्लिक पर अपनी जो विक्ट्री है वो हासिल नहीं कर पा रहे थे। तो यहाँ पर लुइस 14 ने सोचा कि ये जो ट्रिपल अलायंस है इसे स्मैश करना ज़रूरी है, और जब ये इस ट्रिपल अलायंस को स्मैश करेंगे तभी ये डच पर अपनी विक्ट्री हासिल कर पाएंगे। तो इसीलिए 1669 में लुइस 14 ने एक नेगोशिएशन रखा चार्ल्स 2 के सामने, और इस नेगोशिएशन का नाम दिया Treaty Of Dover. इस pact का नाम दिया गया Treaty Of Dover, जिसमें कुछ शर्तें लिखी गई। अब पढ़ते हैं कि किस तरीके की शर्तें थी, क्या लुइस 14 एंड चार्ल्स 2 के बीच में किस बात को लेकर साइन हुआ, किस बात को लेकर मंजूरी हुई, वो जानते हैं। देखिए, हुआ ये था कि जो चार्ल्स 2 थे ना, इन पर कुछ पर्सनल डेट्स थे, ओके, और इन्हें कैश की बहुत ज़रूरत होती थी, लेकिन इन्हें पार्लियामेंट पर बार बार डिपेंड रहना पड़ता था, क्योंकि इनके डेट्स या इनके जो इनको जब एक्स्ट्रा टैक्स कलेक्ट करने की ज़रूरत पड़ती थी या फिर इनको अपने एक्सपेंडिचर्स के लिए कैश की ज़रूरत पड़ती थी, तो चार्ल्स 2 को पार्लियामेंट पर डिपेंड रहना पड़ता था। तो इसी चीज़ का फ़ायदा France के किंग ने उठाया। France के किंग लुइस 14 ने चार्ल्स 2 के सामने इस pact में ये रखा कि वो चार्ल्स 2 को फ्रेंच सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे, जिसमें कि उन्हें कैश दिया जाएगा and other sort of help दी जाएगी, जिससे कि चार्ल्स टू को पार्लियामेंट पर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा, फिनेंशियली डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा एंड चार्ल्स टू अपने पर्सनल डेट्स भी क्लियर कर सकते हैं, इतना कैश उन्हें दिया जाएगा फ्रांस की तरफ से। लेकिन इसके बदले चार्ल्स टू को लुइस फोर्टीन को हेल्प करनी पड़ेगी। जब जब लुइस फोर्टीन डच रिपब्लिक पर वॉर करेंगे तब तब चार्ल्स टू को लुइस फोर्टीन की हेल्प करनी पड़ेगी। एंड एक और ये शर्त रखी गई कि फोर्टी थाउजेंड सोल्जर्स चार्ल्स टू को प्रोवाइड करने पड़ेंगे फ्रांस को, प्लस सिक्सटी वॉरशिप्स में हेल्प हेल्प करनी पड़ेगी एंड उनको पब्लिकली कैथोलिसिज्म में कन्वर्ट होना पड़ेगा। ठीक है, इस pact में क्या लिखा गया कि जब भी जो लुइस फोर्टीन है, जब भी वो डच पर अटैक करेंगे तो चार्ल्स टू इस ट्रिपल अलायंस को तोड़ देंगे। इस जो ट्रिपल अलायंस इनके हो रखे थे डच रिपब्लिक के साथ, इस ट्रिपल अलायंस को तोड़ देंगे और चार्ल्स टू को फोर्टी थाउजेंड सोल्जर्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे एंड सिक्सटी वॉरशिप्स में हेल्प करनी पड़ेगी एंड डच के अगेंस्ट खड़ा होना पड़ेगा। और इनको जो चार्ल्स टू थे इनको पब्लिकली कैथोलिसिज्म में कन्वर्ट होना पड़ेगा एंड England में कैथोलिसिज्म जो रिलीजन है इसको, इसका प्रचार करना पड़ेगा। अब इसके एक्सचेंज में चार्ल्स टू को क्या बेनिफिट दिया जाएगा, वो ये था कि इन्हें खूब सारा कैश प्रोवाइड किया जाएगा फ्रांस की तरफ से ताकि वो अपने पर्सनल डेट्स को क्लियर कर सकें। तो चार्ल्स टू ने इस ट्रीटी को साइन किया और उन्होंने अपने आप को डिक्लेयर किया एज अ कैथोलिक, पब्लिकली इन्होंने डिक्लेयर कर दिया था और इन्होंने चार्ल्स टू ने इस pact को साइन किया, इन्हें सारी शर्तें मंजूर थी। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना कि चार्ल्स टू ने भले ही इस ट्रीटी को साइन कर दिया था, but on the other hand England की ट्रिपल अलायंस ऑलरेडी थी डच रिपब्लिक के साथ में, लेकिन चार्ल्स टू ने फ्रांस को हेल्प की एंड ट्रिपल अलायंस को तोड़ दिया। लेकिन ये जो ट्रीटी थी ये सीक्रेट थी, जिस पर चार्ल्स टू के खिलाफ काफ़ी सारे क्वेश्चंस उठे थे पार्लियामेंट में, पर चार्ल्स टू ने साफ-साफ मना कर दिया कि उनकी कोई ऐसी सीक्रेट ट्रीटी साइन नहीं हुई है फ्रांस के राजा के साथ। इन दोनों किंग ने एक दूसरे के साथ लेटर्स को एक्सचेंज किया और इसे सीक्रेट रखा और इसी ट्रीटी की वजह से हम देखते हैं कि थर्ड एंग्लो डच वॉर होता है। थर्ड एंग्लो डच वॉर किसका डायरेक्ट कंसीक्वेंस है? इस ट्रीटी का डायरेक्ट कंसीक्वेंस है। ये ट्रीटी जैसे ही साइन हुई, इस ट्रीटी का परिणाम ये हुआ कि थर्ड एंग्लो डच वॉर हो गया था।
तो आपको यहाँ पर ऑल एंड ऑल जानना ये है कि Treaty Of Dover क्या था। ये लुइस 14 एंड Charles 2 के बीच में एक अल-, एक, अ, pact था, जिस pact में ये लिखा हुआ था कि Charles 2 को एक तो कैथोलिसिज्म में कन्वर्ट होना पड़ेगा एंड Charles 2 को France की हेल्प करनी पड़ेगी एंड ट्रिपल अलायंस को तोड़ना पड़ेगा। लेकिन जैसे ही इन्होंने ये, अ, pact साइन किया, इसका कंसिक्वेंस ये हुआ कि थर्ड एंग्लो डच वॉर शुरू हो गया था। तो यहाँ पर हमारा टॉपिक ख़त्म होता है और जितना एग्जाम में आ सकता है उतना मैंने आपको समझा दिया, इससे ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत है नहीं। तो आज का टॉपिक हम यहीं ख़त्म करते हैं और आप मुझे टेलीग्राम पर एंड इंस्टा पर फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना। Instagram पर आप डायरेक्टली मुझसे डीएम कर कर अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको क्या-क्या वीडियो चाहिए, ये भी आप ज़रूर बताइए। Thank you so much for watching this video. This side priyankkaa Gaur, I wish you all the best, good luck, thank you for watching this video.